आज की तारीख में अभी जब हम आपसे संवाद कर रहे हैं, दुनिया के बाजार में जो भारत क्रूड ऑयल खरीदता है, तेल जो खरीदता है, वह है बयालीस डॉलर। बयालीस डॉलर का एक बैरल आता है। एक बैरल में 159 लीटर होते हैं। लेकिन 42 डॉलर का मतलब यह है कि अगर आज की तारीख में पचहत्तर रुपए अस्सी पैसे एक्सचेंज रेट है तेल के बाजार में, भारत को एक डॉलर की कीमत पचहत्तर रुपए अस्सी पैसे के हिसाब से चुकानी होगी, तो लगभग बयालीस डॉलर का मतलब हो गया तीन हजार एक सौ तिरासी डॉलर, एक सौ तिरासी रुपए, यानी तीन हजार एक सौ तिरासी रुपए में एक बैरल तेल आप खरीद सकते हैं। एक बैरल में 159 लीटर है, तो जो कीमत प्रति लीटर आएगी वह आएगी लगभग बीस रुपए एक पैसे। बीस रुपए एक पैसे में एक लीटर पेट्रोल आपको विश्व बाजार से मिल गया। उसके बाद आप उसको क्रूड ऑयल को जो रिफाइनरी करते हैं, रिफाइनिंग सिस्टम के बाद जो ओएमसी मार्जिन होता है, यानी साफ सफाई करने के बाद उसको पेट्रोल के टैंकर में भर, भरते हैं आप, और उसके तमाम लॉजिस्टिक को अगर जोड़ दीजिएगा तो एक लीटर पेट्रोल पे खर्च होता है पांच रुपए बत्तीस पैसे, यानी बीस रुपए एक पैसे और पांच रुपए बत्तीस पैसे, इन दोनों को जोड़ दीजिएगा तो पच्चीस रुपए तैंतीस पैसे हो गए। अब लेकिन पेट्रोल जब आप भराते हैं तो आपके हिस्से में आता है अस्सी रुपए का। अस्सी रुपए में पेट्रोल की कीमत ओरिजिनली आ रही है, सब मिला उला के पेट्रोल पंप के कमीशन जोड़ने के बाद भी उनतीस रुपए से कम, अट्ठाईस रुपए एटी नाइन पैसा। और उसके बाद जो कीमत अलग से आ रही है, जिसमें वैट लग रहा है, जिसमें एक्साइज लग रहा है, जिसमें रोड टैक्स लग रहा है, यह लगातार किस रूप में बढ़ते चला जाता है और स्थिति आ जाती है कि इक्यावन रुपए चौवन पैसे आपको देने पड़ते हैं इसी टैक्स के जो सरकार के पास जाते हैं।